नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में HMD Crest Max vs Samsung Galaxy A14 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो Crest Max में 6.45 इंच जब की A14 5G में 6.6 इंच की लेंख मिलती है विद्ध की बात करें तो Crest Max में 3.01 इंच जब की A14 5G में 3.07 इंच की विद्ध मिलती है बात करें थिकनेस की तो, Crest Max में 0.33 इंच जबकि A14 5G में 0.36 इंच की थिकनेस मिलती ही जो की Crest Max से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, Crest Max में 205 ग्राम्स जबकि A14 5G में 201 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेन जैसा ही है चलिए, अब हम दिस्पले की तुलना करते हैं डिस्पले टाइप की बात करें तो, Crest Max में OLED जबकि A14 5G में PLS LCD की दिस्पले मिलती है आसपेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो नौ मिलता है डिस्पले साइस की बात करें तो, Crest Max में 6.67 इंचेस जबकि A14 5G में 6.6 इंचेस मिलती है डिस्पले रेजलूशन, Crest Max में 1080x2400PX FHD+, और A14 5G में 1080x2400PX FHD+, मिलता है Screen to Body Ratio, Crest Max में 85.78 प्रतिशत जबकि A14 5G में 80.4 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Crest Max में 395PX प्रतिश जबकि A14 5G में 400PX मिलती है अब देखते हैं डिस्पले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताई की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Main Camera की तो, Crest Max में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखे में Macro Camera देखने को मिलता है और A14 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखे में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 7 different type के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो Crest Max में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 2 different features मिलते है और A14 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Crest Max में Mali G57 MP4 जब के A14 5G में Mali G68 MP2 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Crest Max में Unisop T760 और A14 5G में Samsung Exynos 1330 मिलता है बात करें RAM की तो Crest Max में 8 GB की RAM मिलती है जब की A14 5G में 3 option देखने को मिलता है जिसमें 4 GB, 6 GB, 8 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Crest Max में 256 GB की storage मिलती है जब की A14 5G में 2 विकल्प देखने को मिलता है जिसमें 64 GB, 128 GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो Crest Max में अप टू 256 GB जब की A14 5G में अप टू 1 TB है operating system की बात करें तो Crest Max में Android V14 जब की A14 5G में Android V13 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो दोनों phone में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो Crest Max में 1 colors जब की A14 5G में तीन colors option मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें price की तो Crest Max में एक ही variant देखने को मिलता है जो की 8GB RAM 256GB Storage के साथ 16,499 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें A14 5G की तो उसमें 4 variant देखने को मिलते हैं जो की 4GB RAM 64GB Storage के साथ 12,499 रूपीज 4GB RAM 128GB Storage के साथ 15,499 रूपीज 6GB RAM 128GB Storage के साथ 15,999 रूपीज 8GB RAM 128GB Storage के साथ 17,999 रूपीज में मिलते हैं दोस्तो अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो HMD Crest Max में 6 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात कतें Samsung Galaxy A14 5G की तो उसमें 8 फायदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में Crest Max आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Moto G044G है दुसरा Tecno Camon 35G है तीसरा Realme 12 Plus 5G है और लास्ट Competitor Phone की बात करें तो उसमें Vivo Y200 Pro 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी प्रेयर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रप्या से लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले